नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आप सभी आजकल हर चैनल पे देखते हैं या बहुत सारे चैनल्स पे, यूट्यूब चैनल्स पे देखते रहते हैं, वीडियोज आते हैं कि अमावस्या की रात को ये कर लो या फिर इस रात को ये कर लो, चना खा लो, गुड़ खा लो, अगरबत्ती का प्रयोग कर लो, इंक्लूडेड मी, हमारे भी चैनल पे आप देखते हैं। हमारा बोलने का मतलब सिर्फ क्या होता है वो आप सभी बहुत ईजिली समझते हैं और ये सिर्फ और सिर्फ सेल्फ कॉन्फिडेंस की बात होती है, ये सब बकवास होता है। अगर इस पे बिलीव कर करके आप रुक जाते हैं कि हाँ जी हम ये गुड़ वाला प्रयोग कर लेंगे तो अमीर बन जाएंगे, या फिर इंडियन टीम में सेलेक्ट हो जाएंगे, या फिर आईएएस पास कर जाएंगे, इस कलम को भगवान के सामने रख करके पूजा कर देंगे और इससे एग्ज़ाम दे देंगे तो पास हो जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। बिल्कुल होगा किस चीज़ से आपका काम, तो वो आपकी प्रैक्टिस से होगा। जिस काम को भी आप करना चाहते हैं लाइफ में, उसके लिए प्रैक्टिस कीजिए, हार्डवर्क कीजिए, मेहनत कीजिए। मेहनत से आप में सेल्फ कॉन्फिडेंस आएगा और सेल्फ कॉन्फिडेंस से बड़ी चीज़ कुछ और हो ही नहीं सकती है। जी हाँ, पीस आएगा, आपके माइंड में सुकून आएगा। जब आप देखते होंगे किसी भी सक्सेसफुल इंसान को, चाहे वो बिजनेस में हो, क्रिकेट में ही धोनी साहब को ले लीजिए, तो आप जब भी देखते हैं तो उनके फेस पे एक अलग सुकून नज़र आता है, आत्मविश्वास नज़र आता है। चाहे कई बार वो हो सकता है कि वो मैच नहीं जिता पाते हैं, बीच में ही आउट हो जाते हैं, लेकिन इससे क्या हुआ, सामने वाला भी तो खेल रहा है। तो टाइम अच्छा होना चाहिए आपका और आपकी प्रैक्टिस अच्छी होनी चाहिए। आप प्रैक्टिस रेगुलर कीजिए, निरंतरता के साथ कीजिए, आप में एक सेल्फ कॉन्फिडेंस आएगा। मैं हर कार्य के लिए बता रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग क्या होता है फेलियर से बहुत ज़्यादा डरते हैं, जबकि फेलियर जो है वही की होती है सक्सेस की। आप उससे लर्न करते हैं, सीखते हैं, तो सीखने की कोशिश कीजिए और इन सारे वीडियोज़ पे ध्यान दे करके आप कुछ नहीं कर सकते हैं। हाँ, बहुत सारे लोगों को जिनको होता है कि कई लोग होते हैं जिनको बिना पुश किए कोई कार्य कर ही नहीं पाते हैं, उनको लगता है कि इसकी वजह से मेरे को एनर्जी मिल गई। सबसे पहले तो अगर इस बात को वो समझ जाए कि इस सबसे कुछ नहीं होगा, मुझे मेहनत करना पड़ेगा, मैं अगर मुसीबत में फंसा हूँ तो मुझे मेहनत करना पड़ेगा, तभी इस मुसीबत से बाहर निकल पाऊँगा। इस बात को समझ पाएँ तो इससे बेटर लाइफ में और कुछ हो ही नहीं सकता है। जी हाँ, अगर आप जब भी सक्सेस होंगे तो सिर्फ और सिर्फ अपनी मेहनत, प्रैक्टिस, लगन और सेल्फ कॉन्फिडेंस से। कॉन्फिडेंस और ओवर कॉन्फिडेंस में फ़र्क होता है। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए कि आपके सामने से ट्रेन फुल स्पीड में जा रही है, आप बहुत तेज़ धावक हैं, अब वहाँ कॉन्फिडेंस लगा देंगे कि इसके सामने जाऊंगा तो मैं दौड़ के पकड़ लूँगा इसको, ये ओवर कॉन्फिडेंस हो गया। थोड़ा भी पैर फिसलेगा, सावधानी नहीं रही, आप गिरोगे और दुर्घटना होगी या कुछ भी, जो भी कुछ भी हो सकता है। लेकिन हाँ, आपको दौड़ना है, दौड़ में जाना है, वहाँ पर आप रेगुलर प्रैक्टिस कर रहे हैं और दौड़ का मैच है, वहाँ पे जा रहे हैं आप, यानी कि रनिंग है, और वहाँ इस चीज़ का यूज करते हैं, इस कॉन्फिडेंस का, इस एनर्जी का यूज करते हैं, तो आपके लिए डेफिनेटली फ़ायदेमंद होगा। और काम जब भी आएगी, प्रैक्टिस काम आएगी। तो ठीक इसी प्रकार से आपको किसी भी कार्य से या किसी भी मुसीबत से बाहर निकलने के लिए आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है, पेशेंस की ज़रूरत होती है कि क्योंकि कई बार होता है कि वक्त सही नहीं रहता है, कई बार हमारा समय सही नहीं चल रहा होता है, जिसकी वजह से हार्ड प्रैक्टिस के बाद भी सफलता नहीं मिल पाती है। ठीक उसी तरीके से जैसे सूर्य की रोशनी को कोई रोक तो नहीं सकता है, लेकिन आप देखते हैं कि बादल कुछ समय के लिए आकर के ज़रूर उनको ढक लेते हैं। तो पेशेंस क्या होगा अगर सूर्य कहें कि अरे यार मेरा तो दिख ही नहीं रही, मेरी तो रोशनी दिख ही नहीं रही, बंद हो जाना चाहिए, तब तो फिर पूरी ज़िंदगी अंधकार रह जाएगा। ऐसा नहीं, बस आपको निरंतरता के साथ अपना कार्य करते रहना है, बादल तो हट ही जाएंगे। ठीक वैसे ही समय बदलेगा और आप सक्सेसफुल हो जाएंगे। बस उस समय को काटने के लिए आपको तराशना होता है, अपने आप को सेल्फ कॉन्फिडेंस लाना होता है, मेहनत करना होता है, पेशेंस रखना होता है। और उसी कंडीशन में लोग सबसे ज़्यादा जाते हैं, ये धूप का, अगरबत्ती का या फिर इसका प्रयोग कर लूँ, इससे कुछ नहीं होता है। हाँ, एक सुकून के लिए आप कर सकते हैं। पूजा पाठ बहुत अच्छी बात होती है, मैं नास्तिक नहीं हूँ, खुद भी पूजा पाठ करता हूँ, लेकिन उसकी एक लिमिट होती है। आप कुछ भी उससे एक्सपेक्ट कर रहे हैं ये गलत हो जाता है। आप उसको कीजिए अपने अंदर सुकून लाने के लिए और सफलता के लिए मेहनत कीजिए। ये आज की जानकारी थी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।